हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are very well और साथ ही साथ आप अपने करियर को लेके भी सीरियस होंगे। अच्छा एक बात बताइए कि जब आप किसी पार्टी में या किसी रिलेटिव के घर में जाते हैं और कोई रिलेटिव आपसे पूछता है कि भाई क्या कर रहे हो आजकल, तो आप क्या जवाब देते हैं? तो अगर कोई पूछे आपसे कि आप क्या कर रहे हैं, तो आप जवाब दीजिएगा कि मैंने कि मैंने जो सपने देखे हैं उसको हकीकत बनने की कोशिश में लगा हुआ हूँ। मैंने जो सपने देखे हैं उसको हकीकत में बनाने के लिए जितनी भी मेहनत हो सकती है उतनी मेहनत कर रहा हूँ, इस वजह से टाइम लग रहा है। ठीक है, तो चलिए आज हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फिर समझते हैं एक बार और मैं लेके आया हूँ पार्ट थ्री किसका, डेफिनेट इंटीग्रल का। और डेफिनेट इंटीग्रल में हमने बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किए, आगे भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं। इनडेफिनेट, इनडेफिनेट जो है क्वेश्चन है, जितने ज्यादा आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है, मैथ्स में जितने ज्यादा आप अपने प्रॉब्लम्स को लगाएँगे, आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो उतना ही ज्यादा बिल्डअप होगा। ठीक है, जितने ज्यादा क्वेश्चन लगाएँगे उतने ज्यादा आपको कॉन्सेप्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Okay, my first question is, हमें इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है, मतलब इसको सॉल्व करके हमें एक वैल्यू फाइंड करनी है। लिमिट है zero to four, one divide by under root of x square plus two x plus three. अब देखिए ये हमारे पास अलग-अलग पैटर्न के क्वेश्चन रहेंगे। ठीक है, इसमें क्या पैटर्न है कि जब कभी डिनोमिनेटर में, जब कभी ये जो डिनोमिनेटर है, इस डिनोमिनेटर में अंडर रूट की वैल्यूज आए, मतलब ये अंडर रूट है, ये अंडर रूट हमारे हमारे लिए क्या है, प्रॉब्लम है। ठीक है, जब तक अंडर रूट रहेगा तब तक हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएँगे। तो जब भी डिनोमिनेटर में अंडर रूट वाले क्वेश्चंस दिखे तो उसे हम किस तरह से सॉल्व करेंगे वो हम यहाँ पर समझने वाले हैं। इसके एक से दो क्वेश्चन यहाँ पे समझ लेंगे, उसके बाद अपने आप खुद से ट्राई कीजिए। कब, जब डिनोमिनेटर में अंडर रूट वाले क्वेश्चन होंगे तो उसको बनाने का ट्राई कीजिएगा। नहीं समझ में आएगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा और उसको सोल्यूशन आप लोग मिलेगा देखने को। ठीक है, तो क्या है, हम इस तरह के इस आज आज जो है हम लोग इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं जिसमें डिनोमिनेटर में क्या हो, अंडर रूट लगा हो। ठीक है, इसको कैसे सॉल्व करते हैं चलिए देखते हैं, ध्यान से देखेंगे, है ना। अब देखो ये है हमारे पास zero to four limit one divide by under root of, ठीक है, अंडर रूट के अंदर में क्या लिखा हुआ है, x square plus two x plus three. इस क्या इसे हम इसे हम क्या करते हैं, इसे हम परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश करते हैं। क्या बनाने की कोशिश करते हैं, परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये बन जाएगा x square plus two x, और इस थ्री को मैं क्या वन प्लस टू लिख सकता हूँ, इस थ्री को क्या मैं वन प्लस टू लिख सकता हूँ क्या, बिल्कुल लिख सकते हैं, वन प्लस टू और ये हो गया हमारा dx। Clear हो गई बात? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं जीरो टू फोर में, one divide by under root of, अब ये क्या, क्या ये, क्या ये जो है वो क्या है, x प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, x प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, जी हाँ ये x प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा हुआ है और प्लस में टू वैल्यू है। ठीक है, अब आगे बढ़िए, zero to four, one divide by under root of x plus one whole square plus इस टू को क्या मैं under root two whole square लिख सकता हूं, इस टू को क्या मैं under root two whole square लिख सकता हूं? जी हाँ आप लिख सकते हैं। ठीक है, अब ध्यान से देखेंगे, अब ध्यान से देखेंगे और मैंने क्या बताया था आपको कि जब तक आप इंटीग्रेशन के जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूलेज हैं उनको याद नहीं रखेंगे तब तक आपके ये जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व नहीं होने वाले। तो क्या आपको, क्या आपको कुछ इस तरह का, क्या आपको कुछ इस तरह का इंटीग्रेशन पता है क्या कि जब integration of one divide by under root of x square plus a square रहता है, जब डिनोमिनेटर में under root of x square plus a square रहता है तो इसका क्या आपको इंटीग्रेशन पता है? बताएंगे। अगर इंटीग्रेशन पता है तो वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। ठीक है, चलिए, क्या आपको ये पता है? अगर पता है तो बहुत अच्छा है और नहीं पता है तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप फिर से उसको पढ़ सकते हैं, पढ़ लेंगे और इसको सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो one divide by under root of x square plus a square, इसका जो हमारे पास इंटीग्रेशन बनता है वो बनता है log of x plus under root of x square plus a square और प्लस में सी। समझ में आ रही बात? क्लियर हो गया कि किसका one divide by under root of x square plus a square का जो इंटीग्रेशन होगा वो कितना होगा, log of x plus under root of x square plus a square. अब इसी इंटीग्रेशन को हम क्या करेंगे, यहां पर अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, हमें ये पता हो जाना चाहिए, हम ये कैसे यहां पर एनालाइज कर सकते हैं कि ये वाला फॉर्मूला लगेगा। तो ध्यान से देखो, ध्यान से देखेंगे कि ये जो हमारे पास x प्लस वन आ रहा है, ये हम पूरा हम क्या ले सकते हैं, ये पूरा हमारा क्या है, x है, ये पूरा हमारा x है और अंडर रूट टू ये तो क्या है, कांस्टेंट है। तो जब यहां पे देखो one divide by under root of x square plus a square ऐसा कुछ बन रहा है, तो इस तरह के क्वेश्चन इस तरह के अगर बनेगा तो हमारे पास इंटीग्रेशन है, इसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन है, कितना होता है, log of x plus under root of x square plus a square. तो चलिए इसको हम लोग यहाँ पे यूटिलाइज कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगी वैल्यू, जीरो से फोर तो जीरो से फोर रहेगी। अब देखो हम क्या कर रहे हैं, ये वाला जो इंटीग्रेशन है इसको यहाँ पे यूटिलाइज कर रहे हैं और फॉर्मूला बना रहे हैं। ठीक है, क्या बनेगा फॉर्मूला, अरे भाई इंटीग्रेशन हो गया। ठीक है, ये क्या हो गया, इंटीग्रेशन हो गया, इंटीग्रेशन हो गया। कैसे इंटीग्रेशन हो गया, यहाँ देखो one divide by under root of x square plus one whole square plus under root two का स्क्वायर, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो डायरेक्ट हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, लॉग ऑफ एक्स, एक्स यहाँ पर एक्स की जगह क्या है, एक्स प्लस वन है, एक्स की जगह कितना है, एक्स प्लस वन है, x plus one plus under root of x square plus a square, x square plus a square मतलब x plus one whole square plus under root two का स्क्वायर। यही होगा क्या मेरे भाई, मेरे भाई होगा कि नहीं होगा, ये होगा ना ये। और क्या हो जाएगा, और यहाँ पे लिमिट आ जाएगी। क्या लिमिट आएगी, लिमिट तो भी लगाना है ना भाई, जीरो से फोर। सी लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम जानते हैं पहले लेक्चर में देखे कि सी जो होता है वो कैंसिल आउट हो जाता है। समझ में आया क्या इतना, इतनी चीज समझ में आई? किसका इंटीग्रेशन, इसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन हुआ log of x plus one plus under root of x plus one whole square plus under root two का स्क्वायर। इतनी बात समझ में आ गई क्या? अगर ये आपने समझ लिया, ये आपने कर लिया, तो उसके बाद कुछ भी नहीं रखा हुआ है। अब हमें क्या करना है, वैल्यू पुट करनी है, मतलब अपर लिमिट फिर माइनस लोअर लिमिट पुट कर देनी है। पुट करने से पहले हम इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, आपके लिए ही आसानी होगी। तो ये हो जाएगा log x plus one plus under root of, इसको हम ये जो हमारे पास में अंदर है इसको हम ओपन कर लेते हैं, तो ये क्या आ जाएगी value, two x plus three आ जाएगा। वही तो लिखा हुआ था ना, यही तो लिखा था ये, और लिमिट आ जाएगी जीरो से फोर। समझ में आया क्या, आया क्या समझ में? ठीक है। अब क्या करेंगे, अपर लिमिट हमारे पास है फोर और लोअर लिमिट है क्या, जीरो। तो पहले अपर लिमिट पुट करते हैं, जहां जहां भी एक्स लिखा होगा वहां पर हम लोग फोर पुट कर देंगे, फिर माइनस लगा देंगे, जहां जहां भी एक्स लिखा होगा वहां पर हम क्या लिख देंगे, जीरो लिख देंगे। ठीक है, चलो लिख दो। तो क्या हो जाएगा, पहले हम अपर लिमिट पुट कर रहे हैं, तो लॉग, लॉग के बाद यहां देखो फोर यहां पे पुट करेंगे तो फोर प्लस वन कितना हो जाएगा, five plus under root of, यहां पे क्या करेंगे, फोर पुट करेंगे तो कितना आएगा, sixteen plus two into four कितना हो जाएगा, एट। सिक्सटीन प्लस एट कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर और प्लस थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन। ठीक है, यही आ जाएगा क्या, चार, ये क्या हो जाएगा, चार चौक सोलह, सोलह प्लस दो इंटू चार कितना हो जाएगा, आठ, सोलह और आठ कितना होगा, सोलह आठ कितना होगा, चौबीस, और चौबीस तीन कितना हो जाएगा, सत्ताईस। तो ये हो गया हमारा सत्ताईस। ठीक है क्या, ये हो गई upper limit minus lower limit put करो, तो लोअर लिमिट में क्या है, लॉग ऑफ, यहाँ पे x की जगह जीरो पुट करेंगे तो यहाँ क्या, क्या बनेगा, वन बनेगा, one plus under root of, यहाँ पे जीरो पुट करेंगे तो जीरो, ये भी जीरो, यहाँ पे क्या बनेगा, अंडर रूट बस थ्री बनेगा, इतना ही बचेगा, बचेगा बचेगा। उसके बाद हम अगर ये भी हमारा आंसर है, उसके बाद और सॉल्व करना है तो log m minus log n, ये क्या होता है, log, log m डिवाइड बाई एन होता है होता है कि नहीं? One plus under root three और यही हमारा क्या बन गया? आंसर बन गया। समझ में आया? तो जब भी डिनोमिनेटर में अंडर रूट वाले क्वेश्चन होंगे तो उसे हम किस तरह से सॉल्व करेंगे? इस तरह से सॉल्व करेंगे। और हमारे पास चार से छह फॉर्मूले हैं जिसमें डिनोमिनेटर में क्या आता है? डिनोमिनेटर में आपके पास में अंडर रूट आते हैं। ये फॉर्मूले जो है आपके पास चार से छह हैं। साइन इनवर्स का, कॉस इनवर्स का, टेन इनवर्स का, ये सारे फॉर्मूले किसके हैं? जिसमें हमारे पास अंडर रूट में वैल्यू आती है डिनोमिनेटर में। समझ में आई बात? क्लियर हो गया? ठीक है, तो चलते हैं एक और क्वेश्चन को हम लोग बनाते हैं। तो आ जाओ एक और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, बोर नहीं मारेगा, आराम से अच्छे से मजे के साथ हम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे एक क्वेश्चन लिखा हुआ है कि लिमिट है जीरो से ए, ठीक है, one divide by under root of a x minus x square. ये हमारे पास कुछ इस तरह से वैल्यू दी हुई है। ठीक है, अब फिर से यहाँ पे क्या आ रहा है, डिनोमिनेटर में आ रहा है अंडर रूट, फिर से क्या आ रहा है, डिनोमिनेटर में अंडर रूट आ रहा है। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। किस तरह से सॉल्व करेंगे, हर एक क्वेश्चन एक नया अप्रोच आपको लिए पैदा कर रहा है। ठीक है, हर एक क्वेश्चन आपको वहां पे नया नया कॉन्सेप्ट बिल्डअप करेगा। ठीक है, तो जितने ज्यादा आप क्वेश्चन हो सकते हैं उतने ज्यादा क्वेश्चन बनाइए। ठीक है, चलिए उसके बाद हम क्या करते हैं, चलो इसको आई ले लेते हैं। आई आ, पहले भी आई ले सकते थे, पहले वाले क्वेश्चन में भी आई ले सकते थे, यहाँ पे भी ले सकते हैं। आई इक्वल्स टू जीरो से ए वन डिवाइड बाई, अब यहाँ देखो अंडर रूट है, अब अंडर रूट के अंदर जो है उसको हम सॉल्व करते हैं, वहां पर भी सॉल्व किए थे, इसको भी थोड़ा सॉल्व करते हैं। हमें क्या चाहिए, यहाँ पर हमें माइनस एक्स स्क्वायर दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है, माइनस एक्स स्क्वायर। अब माइनस एक्स स्क्वायर में कोई वैल्यू तो होगी नहीं, तो इसलिए हम क्या करते हैं, माइनस को कॉमन ले लेते हैं, इसी में ही अंदर में ही two x minus x square में माइनस को कॉमन कर लेते हैं, है ना। तो ये सब अंडर रूट में अंदर में बात हो रही है, सब अंडर रूट के अंदर में बात हो रही है। ठीक है, तो माइनस कॉमन कर लिए तो ब्रैकेट में क्या बचेगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर बचेगा और माइनस का ए एक्स बचेगा, इतना ही कुछ बचेगा क्या, बताओ, समझ में आया क्या। अच्छा, अगर मैं बोलूं यहां पर मैं ए स्क्वायर बाई फोर को एक बार ऐड कर दूं और ए स्क्वायर बाई फोर को एक बार सब्सट्रैक्ट कर दूं, तो क्या ऐसा किया जा सकता है, क्या ऐसा आप कर सकते हैं कि नहीं, बताओ। एक बार प्लस करेंगे एक बार माइनस करेंगे तो दोनों कैंसिल आउट होके तो बन ही कितना बन जाएगा, जीरो ही तो बच जाएगा क्या, ये दोनों फिर से कैंसिल आउट हो गए तो जीरो ही बच जाएगा क्या। तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं क्या, a square by four minus a square by four, इतना लिखा जा सकता है क्या, बिल्कुल लिखा जा सकता है। ऐसा हम क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमें बनाना है वहां पे परफेक्ट स्क्वायर। क्या बनाना है, परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए हम इतना कुछ कर रहे हैं। ठीक है, चलिए i equals to zero से a one divide by under root of, ये माइनस तो माइनस है, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे हमारे पास ध्यान से देखेंगे तो a square minus a x plus a square by four, a square minus a x plus a square by four, क्या ये परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है? जी हाँ, ये परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है। किसका बन रहा है? X minus a by two का परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है कि नहीं बन रहा है? बताओ, बन रहा है कि नहीं बन रहा है ना? ये हमारा ब्रैकेट में हो गया, ठीक है। इसको अच्छे से लिखना है, चलो एक बार अच्छे से लिख लेते हैं। आ, ये एक बार इसको अच्छे से लिख लेते हैं, चलो यहाँ से लिख लेते हैं, ठीक है। चलिए अब देखो कैसे लिखेंगे इसको। हाँ, ये हमारा अंडर रूट है, माइनस बाहर में है, ठीक है। और क्या इस ब्रैकेट के अंदर में, इस ब्रैकेट के अंदर में यहां पर ये क्या बना, परफेक्ट स्क्वायर, तो x किसका बना, x minus a by two का परफेक्ट स्क्वायर बना, तो ये ब्रैकेट लगा दो, x minus a by two का होल स्क्वायर, ठीक है। क्या समझ में आया ना? X minus ए स्क्वायर क्या लिखा हुआ है, x square minus a x plus a square by four, ये क्या हो जाएगा, x minus a by two का होल स्क्वायर बन जाएगा, और माइनस ये क्या बन जाएगा, ये बनेगा ए बाई टू का ए बाई टू, यहां पर भी क्या करेंगे, ये वाला ब्रैकेट लगा देंगे, ये कैंसिल कर दो और इसको भी कैंसिल कर दो। तो कौन सा ब्रैकेट लगाएंगे हम लोग, कर्ली ब्रैकेट लगा देंगे, ठीक है, कर्ली ब्रैकेट। ब्रैकेट का ध्यान रखेंगे, नहीं तो ये क्या है, स्क्वायर है ना, स्क्वायर, और ये हमारा ब्रैकेट का क्लोज, और ये हो गया dx। इतनी बात समझ में आई क्या? ये अंडर रूट यहाँ पर भी है। इतनी बात समझ में आई कि नहीं? इतनी बात समझ में आ गई। अब हम क्या कर रहे हैं, ये जो माइनस है इसको फिर से अंदर में मल्टीप्लाई कर दो, तो इस माइनस को हम जब फिर से अंदर अंदर में मल्टीप्लाई कर दिए तो जीरो से ए बना, one divide by under root of, यहाँ देखो अब ये इस माइनस का इसके साथ यहाँ पे होगा, मतलब इस माइनस का यहाँ पे होगा तो ये माइनस बनेगा और ये माइनस यहाँ पे बन जाएगा प्लस, तो प्लस वाले को हम पहले लिख देते हैं a by two whole square minus, minus क्या, माइनस में x minus a by two whole square और इंटू डी एक्स। इतनी बात समझ में आई क्या आपको? इसमें कोई दिक्कत है क्या? अगर इसमें कोई दिक्कत नहीं है तो क्या मैं अभी पूछता हूं, तो क्या ये आपको पता है, ऐसा कुछ आपको पता है क्या कि अगर हमारे पास में कुछ इस तरह का इंटीग्रेशन हो, one divide by under root of a square minus x square, बताओ under root of a square minus x square, one divide by under root of a square minus x square का हमारे पास अगर इंटीग्रेशन है तो क्या हम इसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन हमें पता है क्या? डायरेक्ट इंटीग्रेशन क्या होता है? साइन इनवर्स, साइन इनवर्स क्या, x by ए।
plus c. क्या होता है? Sine inverse x by a plus c. होता है कि नहीं होता है? ये चीज आप लोग पहले से जान रहे हैं क्या? अगर जान रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, और नहीं जान रहे हैं तो जान जाइए कि कुछ इस तरह का अगर कभी भी अंडर रूट में a square minus x square, हर एक बात को ध्यान में रखेंगे। यहाँ पे कांस्टेंट जो है वो पॉजिटिव है, कांस्टेंट क्या है? पॉजिटिव, और एक्स स्क्वायर जो है हमारा, जो एक्स वाला टर्म है वो निगेटिव है, तो ध्यान रखेंगे। ए स्क्वायर, अब ये ए स्क्वायर ये कांस्टेंट है, ये कुछ भी हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं कि ए ही होगा तो ही यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। ए में हमारा कुछ भी हो सकता है, और एक्स में भी ये देखो परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है, तो ये भी हमारा क्या है? एक्स है। समझ में आ रहा है? तो इस फॉर्मूले को हम यहाँ पर क्या करेंगे? रिलेट करेंगे, और जैसे ही रिलेट करेंगे तो हमारे पास में हमारे पास में क्या आ जाएगा? हमारे पास में एक इक्वेशन आएगा। इसका जो हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे, इसका जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो वैल्यू आएगी साइन इनवर्स। किसकी? Sine inverse. साइन इनवर्स क्या होता है? एक्स बाई ए, और एक्स हमारे पास कितना है? ये पूरा है, तो ये हो जाएगा x minus a by two divide by a. A कितना है? ए बाई टू। ए कितना है? ए बाई टू, और ये हो जाएगा हमारा इंटीग्रेशन कंप्लीट। और हमें लिमिट लगानी है जीरो से ए। लिमिट लगानी क्या है? जीरो से ए लिमिट हमें यहाँ पर अप्लाई कर देना है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, सिंपल हो गया। साइन इनवर्स, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी? Two x minus a divide by कितना आएगा? ए आएगा। ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा। अरे भाई एलसीएम लिए टू एक्स माइनस ए हुआ, divide by two divide by a by two, तो टू से टू कैंसिल, कितना आया? Two x minus a by a आ गया। अब यहाँ पे हमें बस लिमिट पुट कर देनी है जीरो से ए। चलिए पुट कर देते हैं। I equals to, पहले अपर लिमिट पुट करेंगे तो अपर लिमिट पुट करो, साइन इनवर्स, यहाँ पे ए पुट करेंगे तो टू ए माइनस ए कितना हो जाएगा? ये ए बन जाएगा। अरे ए डिवाइड बाई ए कितना हो जाएगा? वन के इक्वल हो जाएगा। हो जाएगा क्या? ठीक है, माइनस। अब लोअर लिमिट पुट करो तो लोअर लिमिट में क्या हो जाएगा? साइन इनवर्स, एक्स की जगह क्या पुट करेंगे हम लोग? जीरो, तो ये जीरो बन गया, minus a divide by a कितनी वैल्यू आएगी? माइनस वन आ जाएगी। इतनी आएगी क्या? ठीक है। अच्छा ये भी हम जानते हैं क्या कि साइन इनवर्स, साइन इनवर्स ये जो माइनस थीटा होता है इसकी वैल्यू क्या होती है? साइन माइनस साइन थीटा होता है। साइन इनवर्स माइनस थीटा, अगर एंगल माइनस में है तो क्या वैल्यू आती है? माइनस साइन थीटा हो जाता है। अगर नहीं पता है तो उसको याद रखेंगे, ठीक है। तो यहां से आई हमारे पास कितना आ रहा है? साइन इनवर्स वन, और ये क्या हो गया? साइन इनवर्स माइनस वन है, तो ये माइनस थीटा वाला बन रहा है, एंगल में माइनस आ रहा है, तो इस माइनस को कहां पे ले गए? बाहर ले गए, तो ये माइनस माइनस क्या बन गया? प्लस बन गया। मतलब sine inverse one plus sine inverse one कितना हो जाएगा?
टू साइन इनवर्स वन बन जाएगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा। I equal, अब देखो sine inverse one, sine inverse one कितना होता है? पाई बाई टू, तो ये हो जाएगा हमारे पास two into pi by two, यहाँ से टू कैंसिल हो गया, तब हमारे पास फाइनल जो आंसर आया वो कितना आया? आई आया, और आई हमारा ही क्या है? फाइनल आंसर है। समझ में आया? आई हमारा क्या है? फाइनल आंसर है। तो इस तरह से हमें क्या करना है? क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं। समझ में आया? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ये हमारे पास क्वेश्चन है कि लिमिट वन से टू है और one divide by x plus one into x plus two. अब इस तरह के क्वेश्चन, किस तरह के क्वेश्चन? अब हमारे पास जो डिनोमिनेटर में अंडर रूट वाले क्वेश्चन थे उसको हमने समझ लिया कि किस तरह से सॉल्व करना है। आप डिफरेंट डिफरेंट उसी के क्वेश्चन बनाएंगे, ठीक है, और वहां पे अगर कोई दिक्कत आती है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे, ठीक है। अब हम एक नए पैटर्न पे, एक नए कॉन्सेप्ट के साथ एक क्वेश्चन को लेके आए हैं, ठीक है। अब ये क्या है क्वेश्चन, ये पैटर्न क्या है कि अगर वन डिवाइड बाई डिनोमिनेटर में क्या बन रहे हैं, फैक्टर्स बन रहे हैं, डिनोमिनेटर में फैक्टर्स बन रहे हैं, मतलब x plus one into x plus two into x plus three, ऐसा कुछ फैक्टर बन रहा है। ये देखो x plus one क्या है, एक फैक्टर है, x plus two भी एक फैक्टर है, और साथ में क्या है, मल्टीप्लीकेशन में है। तो जब भी डिनोमिनेटर में फैक्टर्स टाइप के क्वेश्चंस आए, फैक्टर बन रहे हो, ठीक है, तो उसे हम किस तरह से सॉल्व करते हैं, चलिए आज हम यहां पर जानते हैं, ठीक है। तो देखो, जब भी आप हमेशा याद रखेंगे, जब भी आप डिनोमिनेटर में फैक्टर देखेंगे, फैक्टर बन रहे होंगे, वो चीजें देखेंगे, तो हम वहां पे क्या करेंगे, पार्शियल फैक्टर, जो पार्शियल फैक्टर टेक्निक है उसको हम यहां पर अप्लाई करेंगे। किसको अप्लाई करेंगे, पार्शियल फैक्टर टेक्निक, ठीक है। पार्शियल फैक्टर टेक्निक को हम यहां पर यूज करने वाले हैं। कैसे यूज करते हैं आइए समझते हैं, ठीक है। तो देखिए, जो हमारे पास डिनोमिनेटर लिखा हुआ है, यहां पर जो हमारे पास डिनोमिनेटर है x plus one और x plus two, ठीक है, इस डिनोमिनेटर को यहां पे देखें एक बार, इसको हम कैंसिल करते हैं, अभी देखेंगे, ठीक है। हाँ, क्या कि ये हमारे पास जो भी वैल्यू है, जो हमारे पास ये पूरा फंक्शन है, उसको हम पूरे फंक्शन को हम लिख देते हैं, ठीक है, x plus one divide by x plus one and x plus two, ठीक है, इक्वल टू। अब इसे हमें क्या करना है, पार्शियल फैक्टर, पार्शियल फैक्टर में चेंज करना है, ठीक है। समझ में आया? मतलब क्या कि यहां पर जो ये फैक्टर है x plus one और x plus two, ये किसमें है, मल्टीप्लाई में है। अब ये मल्टीप्लाई में है तो इस वजह से हम इसका इंटीग्रेशन नहीं कर पा रहे हैं। अगर ये प्लस या फिर माइनस में आ जाए, ये इनके साथ में ये अगर प्लस और माइनस में आ जाए तो हमारा काम आसान हो जाएगा, हम अलग अलग सेपरेटली उनको इंटीग्रेट कर सकते हैं। ऐसा ही कुछ है क्या?
इसमें हम डायरेक्ट यहाँ पे फॉर्मूला लगा सकते हैं क्या? नहीं लगा सकते। इस वजह से हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर पार्शियल फैक्टर टेक्निक को यूज कर रहे हैं। उसमें क्या होगा, उसमें ये जो हमारे फैक्टर्स हैं वो अभी मल्टीप्लाई में है, वो प्लस और माइनस में चेंज हो जाएंगे। कैसे चेंज हो गए ध्यान से समझिएगा, समझिएगा। तो ये हमारे पास जो भी फंक्शन है, इस फंक्शन को मैं अलग-अलग कांस्टेंट में डिवाइड कर दूंगा, अलग-अलग कांस्टेंट में। कैसे, यहाँ पे देखो, अब ये कांस्टेंट कैसे हम डिवाइड करते हैं इसका भी एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पहला फैक्टर देख रहा हूँ, फर्स्ट फैक्टर को देखो, ठीक है, उसमें क्या-क्या कांस्टेंट हमें लगाना है उसको ध्यान रखना, ठीक है, कैसे हमें कांस्टेंट लगाना है वो बात मैं बता रहा हूँ। ये हमारे पास एक फैक्टर है, इस फैक्टर का डिफ्रेंशिएशन करो, इस फैक्टर का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो कितनी आएगी वैल्यू, वन आएगी, एक्स के रिस्पेक्ट में करोगे, ठीक है, तो वन वैल्यू आएगी, आएगी। तो मतलब वन, एक कांस्टेंट ए, ठीक है, एक कांस्टेंट वन आ रहा है ना इसको फैक्टर करने पे, तो हमारे पास कांस्टेंट आया तो मैं उसको लिखूंगा ए। एक्स प्लस वन का जब हम डिफ्रेंशिएशन किए तो कितनी वैल्यू आई, वन। वन क्या है, एक कांस्टेंट है, तो ए डिवाइड बाई ए हमारा यहाँ पे कांस्टेंट बन जाएगा। ए डिवाइड बाई क्या लिखूंगा मैं, एक्स प्लस वन, और लगा दूंगा मैं प्लस। अब ये प्लस होगा माइनस होगा वो बात की बात है, यहाँ पे हम पहले लगा देते हैं प्लस। समझ में आई बात, ठीक है। अब दूसरे फैक्टर को देखो, दूसरा फैक्टर है एक्स प्लस टू, इसका जब हम फिर से डिफ्रेंशिएशन करेंगे, इसका जब हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी, वन। वन क्या है, एक कांस्टेंट है, ए लगा दिए हैं तो फिर लगा देते हैं बी डिवाइड बाई, यहाँ पर किसकी वजह से आ रहा है, एक्स प्लस टू की वजह से आ रहा है। समझ में आया? अगर इतना आप समझ लिए, ये कांस्टेंट ए और बी लगाना अगर आप समझ लिए तो पार्शियल फ्रैक्शन टेक्निक जो है आपको आराम से बन जाएगा। समझ में आया, क्लियर है? तो हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, हमें पहला फैक्टर देखना है, उसका डिफ्रेंशिएशन करना है। डिफ्रेंशिएशन करने के बाद जो भी कांस्टेंट आता है उसको वहां पे हम लोग यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब समझिए, अब हम क्या करेंगे, अब हम करते हैं दोनों साइड में, इधर साइड में हम एलसीएम ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, एलसीएम। तो x plus one और यहाँ पे क्या आ जाएगा, x plus two. ए के साथ में क्या मल्टीप्लाई होगा, x plus two, और b के साथ में क्या मल्टीप्लाई होगा, x plus one. और यहाँ पे ये जैसी वैल्यू है वो वैसी है, ठीक है, x plus one and x plus two. अब ये देखिए दोनों साइड में डिनोमिनेटर हमारा कैंसिल आउट हो जा रहा है, तो उसको हम कैंसिल आउट कर देते हैं। तो यहाँ पे बनेगा one equals to a x plus two plus b x plus one, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, a equals to a, a इस पूरे को हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर में मल्टीप्लाई कर देते हैं। पहले a का करेंगे तो ये बनेगा ए एक्स प्लस क्या बनेगा, टू ए, और यहाँ पर क्या बनेगा, बी एक्स प्लस का क्या बनेगा, बी बनेगा। अब हम क्या करते हैं, दोनों साइड में, अब पहले देखो वन इक्वल्स टू एक्स वाले को साथ में लिख लो, तो ये हो गया एक्स, कितनी वैल्यू आएगी, ए प्लस बी, और जो कांस्टेंट है उसको साथ में लिख लो टू ए प्लस बी, ठीक है। आप ध्यान से देखेंगे, अब हम यहाँ पे दोनों साइड में कंपेयर करेंगे। किसको कंपेयर करेंगे? X के कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे, उसके बाद कांस्टेंट को कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे x का यहाँ पर कोफिशिएंट कितना आ रहा है, इस साइड में, इस साइड में, इस साइड में x का कोफिशिएंट कितना आ रहा है, a plus B. इस साइड में अगर मैं बात करूं तो a plus B जो है वो x का कोफिशिएंट आ रहा है, और इधर क्या है, क्या x, इधर x है क्या, इधर जब x ही नहीं है तो x का कोफिशिएंट क्या होगा, मतलब क्या, वैल्यू जीरो। समझ में आया क्या? इधर साइड जब हम देख रहे हैं तो x को कोफिशिएंट a plus B है, इधर साइड में है ही नहीं तो उसका कोफिशिएंट क्या होगा, तो a plus b equals to zero हो गया। अब हम क्या करेंगे, कांस्टेंट को कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पर कांस्टेंट क्या दिख रहा है, वन दिख रहा है, और इधर साइड में कांस्टेंट कितना दिख रहा है, टू ए प्लस बी। तो हम इस टू ए प्लस बी को किसके इक्वल कर देंगे, वन के इक्वल कर देंगे। अब यहाँ पर हमारे पास दो इक्वेशन है और दो अननोन है, तो क्या मैं a और b की वैल्यू फाइंड कर सकता हूँ? बिल्कुल फाइंड कर सकते हैं। यहाँ से मैं a की वैल्यू अगर मैं माइनस बी पुट कर दूं तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा minus b plus b equals to one. यहाँ से वैल्यू कितनी आएगी, ये हो जाएगा minus two b plus b, तो ये आ जाएगा minus b equals to one, मतलब b की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन आ रही है। अगर b की वैल्यू माइनस वन आ रही है तो a की वैल्यू कितनी आएगी, प्लस वन आएगी क्या, a की वैल्यू प्लस वन आ जाएगी। तो जैसे ही a और b हमारे पास आ जाता है तो हम यहाँ पर a और b की वैल्यू पुट करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी, क्या वैल्यू आएगी, देखो one divide by x plus one and x plus two. इसको हम सॉल्व किए और सॉल्व करने के बाद कितनी वैल्यू आई, a, a हमारे पास कितना है, वन है, one divide by x plus one और b की वैल्यू क्या है, माइनस है, तो minus one divide by x plus two. इतनी बात समझ में आई। तो हम क्या, इसको ये मल्टीप्लाई में था तो इसको हम प्लस और माइनस में चेंज कर दिए। देखो ये माइनस लगा हुआ है, यहाँ पे कोई जरूरत नहीं माइनस होता। जैसे ही जो, जो भी डिपेंड करता है ए और बी की वैल्यू पर, ए और बी की वैल्यू जो भी आती है यहाँ पे हम पुट कर देंगे, तो ये मल्टीप्लाई जो है वो प्लस और माइनस में चेंज हो जाएगा। अगर आपको क्रॉस मल्टी, इसका क्रॉस वेरीफाई करना है तो आप करते हैं क्या करेंगे, इसको फिर से सॉल्व करेंगे। इसको फिर से सॉल्व करने के बाद इतनी ही वैल्यू आनी चाहिए। अगर ये वैल्यू सॉल्व करने के बाद इतनी आ रही है तो एकदम करेक्ट है। समझ में आया? तो हमने क्या किया, इस पूरी वैल्यू को इतने में चेंज कर दिया। तो हम क्या करेंगे, यहां पर इसका जो इंटीग्रेशन करना था, अब इसका इंटीग्रेशन ना करके हम इसका इंटीग्रेशन कर देंगे। समझ में आया? ठीक है, तो चलिए देखते हैं, करते हैं। यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे लिमिट हमारे पास क्या थी, देख लो, लिमिट हमारे पास क्या थी, वन से टू। लिमिट थी हमारे पास वन से टू, वन से टू लिमिट थी, है ना। अब उसके बाद क्या किया हम लोग, उसके बाद हम लोग इस one divide by x plus one into x plus two की जगह हम क्या लिखेंगे, one divide by x plus one minus one divide by x plus two. ठीक है, तो क्या लिखेंगे, one divide by x plus one, one divide by x plus one और One divide by x plus one और क्या? Minus one divide by x plus two और ये हमारा पूरा एक ब्रैकेट और इंटू डी एक्स ऐसा ही कुछ है क्या? ऐसा ही कुछ है? है कि नहीं? देखो हाँ ठीक है। One divide by x plus one minus one divide by x plus two. अब इसको सॉल्व कर लो। अब ये तो सिंपल बन गया। बन गया कि नहीं सिंपल? इसको हम आराम से सॉल्व कर सकते हैं। लिमिट वन से टू, ये हो गया, इसको हम सेपरेट कर दें तो one divide by x plus one into d x minus one divide by one divide by x plus two और इंटू डी एक्स। ऐसा कुछ हो गया। आप भी बताओ, ये तो सिंपल है भाई, one divide by x plus one, ये किसका, ये किसका इंटीग्रेशन है? ये तो इंटीग्रेशन है लॉग x प्लस वन का, और लिमिट क्या रहेगी? वन से टू माइनस, ये किसका इंटीग्रेशन है? ये इंटीग्रेशन है लॉग x प्लस टू का, और लिमिट क्या रहेगी? वन से टू। सॉल्व कर लो। लॉग पहले अपर लिमिट पुट करो तो यहाँ पे क्या आएगा? टू प्लस वन मतलब कितना? थ्री माइनस लॉग, यहाँ पे वन पुट करेंगे, लोअर लिमिट पुट करेंगे तो कितना आएगा? टू आ जाएगा। ठीक है, ये हो गया हमारे पास में पहला। फिर माइनस, अब इसको देखो, यहाँ पे वन पुट करेंगे तो कितनी आएगी वैल्यू? लॉग फोर आ जाएगी। माइनस यहाँ पर वन पुट करेंगे तो कितनी वैल्यू आ जाएगी? लॉग थ्री आ जाएगी। इसको log m minus log n करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी? लॉग थ्री बाई टू, और इसको जब सॉल्व करेंगे तो लॉग कितना? फोर बाई थ्री आ जाएगी। इसमें फिर से हम अप्लाई कर देंगे m by n, log m minus log n, तो क्या आ जाएगा? Log three by two divide by four by three. इसको सॉल्व कर लेंगे और यही हमारा क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा। समझ में आया? तो जब भी डिनोमिनेटर में फैक्टर फैक्टराइजेशन हो, फैक्टर के फॉर्म में हो हमारे पास x की वैल्यू, तो उसे हम कैसे सॉल्व करेंगे? पार्शियल फ्रैक्शन टेक्निक से उसको सॉल्व करेंगे। समझ में आया? चलिए एक दूसरा क्वेश्चन देखते हैं पार्शियल फ्रैक्शन टेक्निक से और उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। आइए चलते हैं एक और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, हाँ, अब इस क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पे फिर से देखो डिनोमिनेटर में क्या बन रहा है, फैक्टर बन रहा है। कैसे? ये x है भाई, x माइनस जीरो भी तो एक क्या है, फैक्टर है। तो x इंटू देखो ब्रैकेट में वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ये भी क्या है, एक फैक्टर के फॉर्म में है। ठीक है, तो इसे हम फिर से कैसे करेंगे, पार्शियल फ्रैक्निक पार्शियल फ्रैक्शन टेक्निक से हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो कैसे सॉल्व करते हैं, उसको सॉल्व करते हैं हम जितना भी हमारे पास फंक्शन है उसको हम लिख लेते हैं पहले one divide by x one plus x square, ये हमारे पास जितना कुछ लिखा हुआ था इसको हम लिख लिया।
अब हमारे पास यहाँ पे दो फैक्टर हैं, एक है x और दूसरा है वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो जब मैं x के लिए, x के लिए जब मैं कांस्टेंट बनाऊंगा तो उसमें हमें क्या करना पड़ेगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करो। X का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, वन। तो वन हमारा एक कांस्टेंट आ गया, उसको हम ले लेंगे a, divide by x लिख देंगे, ठीक है। प्लस लगा दो, अभी प्लस है माइनस है बाद में पता चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो लिखा हुआ है वन प्लस एक्स स्क्वायर, क्या लिखा हुआ है, वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब इस वन प्लस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन करो, कितना आएगा, जीरो प्लस टू एक्स आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, जीरो प्लस टू एक्स आएगा। तो यहां पर हम इसको कांस्टेंट कैसे बनाएंगे, ध्यान से देखेंगे, बी एक्स प्लस सी, क्या बनाएंगे इसका कांस्टेंट, इसका कांस्टेंट क्या आएगा, बी एक्स प्लस सी। भाई एक्स स्क्वायर प्लस वन का जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी, टू एक्स प्लस जीरो आएगा, वन का तो कांस्टेंट होता है जीरो, तो टू एक्स, टू एक्स मतलब क्या, टू कांस्टेंट है, तो बी एक्स प्लस सी, कितना, बी एक्स प्लस सी। और ये किसकी वजह से आ रहा है, वन प्लस एक्स स्क्वायर की वजह से आ रहा है। इतनी बात समझ में, जैसे ही हमने कांस्टेंट यहाँ पे अप्लाई कर दिया, समझ में आ गया कि कांस्टेंट कैसे हम लोग को अप्लाई करना है, बस उसके बाद कुछ बचा नहीं। उसके बाद हम क्या करेंगे, नीचे में एलसीएम ले लो, one plus x square multiply कर देंगे तो ए के साथ में मल्टीप्लाई होगा वन प्लस एक्स स्क्वायर और बी एक्स प्लस सी के साथ में मल्टीप्लाई होगा हमारा एक्स, और यहाँ पे क्या रहेगा, one divide by x one plus x square, ये हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ पे बनेगा one divide by a one plus x square और क्या बनेगा, b x plus c into x. अब हम क्या कर देते हैं, ए का अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ए प्लस ये बन जाएगा ए एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे एक्स का मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बन जाएगा, b x square plus c x, ऐसा कुछ बनेगा। तो अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर को साथ में लिख लो, उसके बाद एक्स और उसके बाद कांस्टेंट, तो one equals to x square को साथ में लिखेंगे तो यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी, ए प्लस बी, ठीक है। उसके बाद सी एक्स और उसके बाद हमारा कांस्टेंट है ए। क्लियर हो गई बात। अब हम उसके बाद क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। कंपेयर कर लो, कैसे कंपेयर करेंगे, पहले सबसे पहले हम हाईएस्ट पावर का कंपेयर करते हैं। हाईएस्ट पावर को, यहाँ पे हाईएस्ट पावर कितनी है, एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को देखो, यहाँ पर कितना है, ए प्लस बी, यहाँ पर है क्या एक्स स्क्वायर, नहीं है तो उसका जो कोएफिशिएंट होगा वो भी जीरो हो जाएगा। तो ए प्लस बी हमारे पास कितनी वैल्यू आएगी, जीरो, क्योंकि एक्स स्क्वायर के यहाँ कोएफिशिएंट ए प्लस बी है और यहाँ पे है नहीं तो उसका कोएफिशिएंट जीरो हो जाएगा। उसके बाद हम एक्स का कोएफिशिएंट को कंपेयर करेंगे तो एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ पे कितना है, सी है, और यहाँ पर है क्या, नहीं है, तो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से वैल्यू आ रही है सी की वैल्यू जीरो हो जा रही है। अब उसके बाद हम कांस्टेंट को कंपेयर करेंगे, कांस्टेंट यहाँ पर कितना है, ए है, यहाँ पर कांस्टेंट कितना है, वन है, यहाँ पर कांस्टेंट कितना है, वन है, मतलब ए की वैल्यू वन आ गई, सी हमारा जीरो हो गया। अब बस बी बचा, तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन आ जाएगी। बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन आएगी क्या, ठीक है।
हाँ अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर a की वैल्यू कितनी आ रही है वन, b की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस वन और c की वैल्यू कितनी आ रही है जीरो, बस वैल्यू पुट कर देते हैं, कर दो। तो one divide by x one plus x square, इसकी जगह हम क्या लिखने वाले थे, a divide by x और a की वैल्यू है वन डिवाइड बाई एक्स हो जाएगा plus b x plus c, b की वैल्यू कितनी है माइनस बी, ये b की वैल्यू माइनस वन है इंटू एक्स तो माइनस एक्स और ये हो जाएगा हमारा जीरो और डिवाइड बाई क्या बनेगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, ऐसा कुछ बनेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम पहले करने वाले थे one divide by x one plus x square का इंटीग्रेशन, अब हम करेंगे one divide by x minus में x divide by one plus x square का इंटीग्रेशन। तो इसका हम इंटीग्रेशन कर लेते हैं, ठीक है। तो दूसरे पेज में लिखते हैं क्या है हमारे पास, लिमिट है वन से टू, हम अब इंटीग्रेशन करेंगे one divide by x minus में किसका, x divide by one plus x square d x का, इसी का हम लोग इंटीग्रेशन करने वाले हैं। देख लो, one divide by x minus x divide by one plus x square, ठीक है, ठीक है, कर लेते हैं। अब इसका कैसे करेंगे, वन से टू सेपरेटली अलग अलग कर लेते हैं, one by x into d x हो जाएगा माइनस वन से two x divide by one plus x square और इंटू डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब हम जानते हैं वन बाई एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो क्या होता है, लॉग ऑफ एक्स हो जाता है, ठीक है, मॉड में रहता है log of x, one by two. अब माइनस, अब इसका इंटीग्रेशन करना है, इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, इसका इंटीग्रेशन करने के लिए हम क्या करते हैं, इसका इंटीग्रेशन करना है तो हम इसको I one मानकर यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। चलिए सॉल्व कर लेते हैं, वन से two x divide by one plus x square into d x, आपको आता होगा, वैसे मैं अलग से इसको कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, इस वन प्लस एक्स स्क्वायर को हम लोग क्या ले लेते हैं, टी ले लेते हैं। इस वन प्लस एक्स स्क्वायर को पुट कर देते हैं किसके इक्वल, टी के equal. One plus x square को हम टी के इक्वल पुट कर देंगे। जैसे ही पुट करेंगे उसके बाद हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएशन करते हैं, तो जीरो वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा, प्लस टू एक्स हो जाएगा, टू एक्स के साथ साथ में क्या रहेगा, डी एक्स हो जाएगा कि नहीं आएगा भाई, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन करेंगे टू एक्स और एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे क्या आएगा, डी एक्स आएगा, और टी का डिफ्रेंशिएशन करेंगे डी टी बन जाएगा। तो यहाँ से आएगा two x d x equals to d t. हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एक्स डी एक्स, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, डी टी बाई टू हो जाएगी, ठीक है। अब वन, अब हमारे पास ये जो पूरा फंक्शन है वो टी के रिस्पेक्ट में बनेगा, क्योंकि डी टी भी आ रहा है और टी भी आ रहा है, तो हमारी लिमिट भी टी के रिस्पेक्ट में होनी चाहिए। तो क्या करेंगे, जब हमारे पास लोअर लिमिट, जब हमारे पास x की लोअर लिमिट वन थी तब t की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पर पुट करो वन प्लस वन का स्क्वायर मतलब वन प्लस वन कितना हो जाएगा t की वैल्यू, इसमें t की वैल्यू हमारे पास टू आ रही है। और जब x की वैल्यू कितनी थी, टू थी, तब बताओ टी की वैल्यू कितनी होगी, तो ये क्या हो जाएगा हमारा फोर प्लस वन कितना हो जाएगा फाइव। तो यहाँ से टी की वैल्यू कितनी आ जा रही है फाइव। तो हमारा जो इंटीग्रेशन है वो अब किसमें वन से टू में ना होके किसमें आएगा, टू से फाइव में आ जाएगा। किसमें आ जाएगा, टू से फाइव में। और उसके बाद x into D x, इस x into D x की जगह हम लोग क्या पुट कर देंगे, d t by two put कर देंगे, और वन प्लस एक्स स्क्वायर की जगह क्या पुट कर देंगे, टी पुट कर देंगे। समझ में आया? ऐसे करना है, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं तो बिल्कुल ठीक है, अगर जो आ, नहीं समझ पा रहे हैं उनके लिए ऐसा हम लोग इंटीग्रेशन कर दिए, ठीक है। सॉल्व कर लो इसको, इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये वन बाई टू बाहर आ जाएगा और one by T, one by T का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, लॉग टी बन जाएगा। क्या बन जाएगा, लॉग टी, और ये हो जाएगा टू से फाइव, कितना, टू से फाइव, वन बाई टी। अब इस टी की जगह हम क्या पुट कर देंगे, जो हम हम हमने क्या लिया था, अब इस टी की जगह चलो वही कितना, अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट कर देते हैं। तो ये हो जाएगा लॉग कितना, फाइव माइनस में कितना होगा, लॉग टू बन जाएगा, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, one by two log of one by two log of कितना, फाइव बाई टू आ जाएगा, one by two log of five by two. तो इसको सॉल्व कर लिए, ये कितना आया था, लॉग कितना, टू माइनस में लॉग ऑफ वन, इतना ही आएगा। इसको जब सॉल्व करेंगे माइनस, इसको सॉल्व किए तो कितनी वैल्यू आई, इसको सॉल्व किए तो आई one by two log five by two, इतना ही आया लॉग फाइव बाई टू, ठीक है। ये देखो अब ये क्या बन जाएगा, log two by one minus में one by two log five by two, और यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। समझ में आया? तो हमें क्या करना है, क्या अप्रोच लगाना है, जब हमारे पास डिनोमिनेटर में फैक्टर्स हो तो हमें वहां पर पार्शियल फ्रैक्शन टेक्निक को यूज करना है और उसको यूज करते हुए हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। समझ में आया? तो नेक्स्ट क्लास में हम फिर से एक दूसरे कॉन्सेप्ट के जो क्वेश्चंस होंगे उनको लेके आएंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और जय हिंद।